संवर्धिनी महिला विषयक भारतीय दृष्टिकोण पर आधारित पुस्तक है। वर्ष 2015 में जयपुर में आयोजित एक राष्ट्रीय गोष्ठी में विभिन्न विद्वानों ने महिलाओं के विषय पर अपने अपने विचार रखे थे। उनके विचारों से महिला विषयक एक नए दृष्टिकोण का विकास हुआ, जिसके उपरांत महिला चिंतन के बारे में संवर्धिनी नाम से एक पुस्तक का सृजन किया गया। संघ के वरिष्ठ प्रचारक श्री नरेंद्र ठाकुर जी द्वारा इस पुस्तक का संपादन किया गया है। इस पुस्तक में नौ अध्याय शामिल हैं, जिसमें भारतीय जीवन दृष्टि में महिला, स्त्री तेज की असूक्ष्म परंपरा, महिला आंदोलन में भारत का प्रतिसाद, हिंदू परिवार व्यवस्था, विकास का भारतीय प्रारूप व महिला, परिवार व्यवस्था और नवउदारवाद की चुनौती, मीडिया और महिलाएं, उपेक्षित समाज और उपेक्षित समाज की महिला और महिलाओं के संबंध में नए कानून जैसे अध्याय शामिल हैं। इस पुस्तक में मुकुल कानितकर, सुनीला सोवनी, नैना सहस्त्रबुद्धे, अलका ताई, डॉक्टर ज्योति किरण, प्रोफेसर राकेश सिन्हा, मृणालिनी नानीवडेकर, डॉक्टर सुवर्णा रावल और मोनिका अरोड़ा जैसे विचारकों के आलेख शामिल हैं। महिला विमर्श के बारे में सभी लेखकों ने बेहद विस्तार से अपने विचारों को रखा है। चंद्रगुप्त के काल में भारतीय व्यवस्था के वर्णन का उल्लेख करते हुए बताया गया है, मेगास्थनीज ने भी यहाँ आकर देखा कि भारत में स्त्री पुरुष असमानता का कोई भेद नहीं था, सभी को बराबर अवसर प्राप्त थे। भारतीय समाज में स्त्रियों का प्रभाव आदिकाल से ही देखा जा सकता है। पुस्तक के अध्ययन से पता चलता है, वेदकालीन समय में स्त्रियों को उच्च ज्ञान प्राप्त करने का अधिकार था। गार्गी, मैत्रेयी और कात्यायनी जैसी विदुषी महिलाओं ने अपने काल में समाज को एक नई दृष्टि देने का काम किया। वैदिक काल में अनेक तेजस्विनी महिलाओं में युद्ध कौशल का परिचय भी मिलता है। ऋग्वेद में ऐसा उल्लेख मिलता है, जब खेल राजा की पत्नी विशपला ने अपने राज्य की बागडोर को संभाला और युद्ध में एक पैर गंवाने के बाद भी वो लड़ती रही। वर्तमान युग महिला विकास का युग है, मगर सदियों से भारत में महिलाओं ने समाज के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का काम किया है। हटी विद्या अलंकार, महीदाइसा, मुक्ताबाई, जनाबाई, कान्होपात्रा और वेरणाबाई जैसी महान महिलाओं के बारे में इस पुस्तक में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रीय जीवन में महिलाओं की समानता का अधिकार समय की मांग है। अनेक महिला आंदोलनों ने इस मांग को पुरजोर तरीके से प्रबल किया है। आज महिलाएं अपना जीवन स्वयं तय कर रही हैं। वैदिक काल से ही भारत में ये परंपरा रही कि महिलाओं के अधिकारों की कभी उपेक्षा नहीं की गई। भारत ही नहीं बल्कि सारी दुनिया में स्त्री की गरिमा, स्वतंत्रता, समानता और अधिकारों को लेकर समग्र दृष्टिकोण विकसित हो रहा है। हिंदू धर्म में पति पत्नी के साथ को जन्म जन्मांतर का बताया गया है। वास्तव में हिंदू धर्म में विवाह संस्कार एक पवित्र बंधन है।
यही पवित्रता दाम्पत्य जीवन का आधार है। मगर पश्चिम में ऐसी बातें केवल कल्पना में ही होती हैं। हिंदू धर्म में होने वाली सद्व्यवहार हमें विरासत में मिलता है। भारतीय गृहिणी इसी व्यवहार को सीखकर निपुणता प्राप्त करती हैं। संस्कार और कर्तव्य भी हमें विरासत में ही प्राप्त होते हैं और ये दोनों हमें महिलाओं से सबसे ज्यादा प्राप्त होते हैं। इस पुस्तक में अनेक ऐसे प्रसंगों का उल्लेख किया गया है जिनके अध्ययन से पता चलता है किस तरह से भारतीय स्त्री एक आदर्श महिला बनती है। भारत में परिवार व्यवस्था स्त्री केंद्रित होती है। भारत की अर्थव्यवस्था भी परिवार केंद्रित है। इसीलिए स्पष्ट तौर पर कहा जा सकता है, स्त्री ही अर्थव्यवस्था की धुरी है। नारी शिक्षा, साक्षरता, रोजगार और अधिकार समानता के साथ स्त्रियां सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ रही हैं। घर के भीतर और बाहर महिलाओं को बोलने का समान अधिकार है। आज सभी खुले मन से महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं। संवर्धिनी पुस्तक में अनेक विषयों पर लेखकों ने अपने अपने विचार रखे हैं। सभी विचारों के केंद्र में महिला विमर्श मुख्य रूप से है। विशेष बात यह है, इन विचारों में ग्रामीण महिलाओं से लेकर जनजातीय महिलाओं तक और उच्च शिक्षित महिलाओं से लेकर मध्यम वर्गीय महिला तक सभी की भूमिकाओं और उनकी समस्याओं पर भी ध्यान केंद्रित किया गया है। महिलाओं के संबंध में बने नए कानून उन्हें कैसे सबल प्रदान कर रहे हैं, पुस्तक में इसका भी विस्तार से उल्लेख किया गया है। महिलाओं के समक्ष अभी भी क्या-क्या और किस तरह की चुनौतियां हैं, इसका उल्लेख भी संवर्धिनी में मिलता है। इस पुस्तक की सबसे बड़ी विशेषता यह है, सेवक संघ के सर संघ चालक पूजनीय डॉक्टर मोहन भागवत जी द्वारा महिलाओं के विषय में अनेक प्रश्नों के उत्तर विस्तार से दिए गए हैं। पुस्तक के जिज्ञासा समाधान अध्याय में ऐसे सभी प्रश्नों और उनके उत्तरों को शामिल किया गया है। निश्चित तौर पर संवर्धिनी पुस्तक मातृशक्ति से जुड़े सभी पहलुओं को विस्तार और विस्तृत तौर पर रखने में सफल रही। महिलाओं के विषयक भारतीय दृष्टिकोण के लिए इस पुस्तक को एक बार पढ़ना जरूरी है। विचार विनिमय प्रकाशन की इस पुस्तक का मूल्य मात्र डेढ़ सौ रुपए है।